हेलो डियर स्टूडेंट, मैं Vimal Agrawal, welcome to this channel. आज हम इस वीडियो में D pharma first year subject pharmacognosy chapter diuretics topic Gokhru and Punarnava medicine पर बात करेंगे। जैसे कि आप सब लोगों को पता है, हम इस चैनल के माध्यम से D pharmacy first year and D pharmacy second year के सब्जेक्ट के लिए online video lecture and government paramedical staff vacancy से रिलेटेड वीडियो लेके आते रहते हैं। सो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दें, जिससे हम जो भी वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं यहाँ पर डाययूरेटिक्स क्या होते हैं। डाययूरेटिक्स, और हम यहाँ पर इस कैटेगरी में दो मेडिसिन के बारे में पढ़ेंगे। पहली मेडिसिन रहेगी गोखरू, जो कि एक तरीके से डाययूरेटिक कैटेगरी की मेडिसिन है। दूसरी मेडिसिन रहेगी Punarnava, जो कि एक तरीके से डाययूरेटिक कैटेगरी की मेडिसिन है। तो ये दोनों ही डाययूरेटिक कैटेगरी की मेडिसिन के बारे में हम यहाँ पर डिटेल में जानने की कोशिश करेंगे। आगे हम देख लेते हैं सबसे पहले कि डाययूरेटिक क्या होता है। तो डाययूरेटिक के बारे में यहाँ पर क्लियर किया गया है, drugs promoting urine output called as diuretic drugs. वह ड्रग्स डाययूरेटिक ड्रग्स की कैटेगरी में रखी जाती हैं या कहलाती हैं जो हमारे यूरिन आउटपुट को प्रमोट करने का काम करती हैं, मींस एक्सक्रीशन ऑफ यूरिन को बढ़ाने का काम करती हैं। ये बोल सकते हैं हम, ये डाययूरेटिक कैटेगरी की वह मेडिसिन्स होती हैं या डाययूरेटिक कैटेगरी में वह मेडिसिन्स आती हैं जो कि फॉर्मेशन ऑफ यूरिन को बढ़ाने का काम करती हैं, इंक्रीज करने का काम करती हैं। और जब फॉर्मेशन ऑफ यूरिन इंक्रीज होगा तो एक्सक्रीशन और आउटपुट ऑफ यूरिन भी इंक्रीज होने लगेगा। तो वह मेडिसिन वह, वह मेडिसिन डाययूरेटिक कैटेगरी में आती हैं जो प्रमोट करती हैं यूरिन आउटपुट को। नेक्स्ट अगर बात कर लें, which refer only to those agent that act directly on kidney. और ये सारा जो प्रोसेस कर रही हैं ये यूरिन के फॉर्मेशन को या एक्सक्रीशन को बढ़ाने का काम कर रही हैं, ये किडनी पर डायरेक्ट एक्ट करके ये प्रोसेस या ये एक्शन शो करती हैं। उसके बाद में आगे देख लेते हैं इसमें, these drugs primarily increase the excretion of water and ions like sodium, chloride, bicarbonate from the body. तो ये मेडिसिन्स क्या काम करती हैं, किस चीज़ पर फोकस करती हैं, किस चीज़ को बढ़ाने का काम कर रही हैं। यूरिन के एक्सक्रीशन को तो बढ़ा रही हैं, बट यूरिन में किस किस आइंस के एक्सक्रीशन को बढ़ाने का काम कर रही हैं। वाटर आइंस को, वाटर के जो आइंस हैं like sodium, chloride, bicarbonate body से उनको एक्सक्रीट कराने का काम करती हैं, उनको बाहर निकालने का काम करती हैं, और वो बाहर निकलते हैं यूरिन की फॉर्म में। आगे अगर हम बात करें तो glomerular filtration, tubular reabsorption and tubular secretion, ये सारे के सारे किडनी के प्रोसेस होते हैं जिनमें हमारा यूरिन फिल्टर होके, देन ये बोल सकते हैं ब्लड फिल्टर होके उसमें से जो वेस्टेड वेस्टेज मटेरियल है वो अलग फिल्ट्रेट होके अलग अपना यूरिन और ब्लैडर से होते हुए एक्सक्रीट होने का काम करता है। बाकी का जो ब्लड प्योरीफाइड ब्लड है वो दोबारा से बॉडी तक पहुंचने का काम करता है। ये प्रोसेस किडनी के प्रोसेस हैं सारे के सारे, और इसमें यही बता रहा है कि एक्सक्रीशन ऑफ सब्सटेंस को यहाँ पर ये प्रोसेस के तहत हमें बढ़ाने का काम करना है। इन प्रोसेस को इस तरीके से मॉडिफाई करती हैं ये दोनों ही ड्रग, चाहे Punarnava हो या गोखरू हो, ये प्रोसेस को उस तरीके से यहाँ पर रखती हैं वो या एक्शन करती हैं इन इन प्रोसेस पर कि इससे क्या होता है excretion of substance like water ions, sodium chloride, bicarbonate का एक्सक्रीशन बॉडी में से ज़्यादा होने लगता है, इंक्रीज होने लगता है। तो सिंपल आपको क्लियर हुआ होगा डाययूरेटिक क्या होती हैं। अगर वन वर्ड में समझें तो प्रमोट यूरिन आउटपुट, डाययूरेटिक वह होती हैं जो यूरिन के आउटपुट को बढ़ाने का या प्रमोट करने का काम करती हैं। यहाँ पर हम पहली मेडिसिन देख लें तो पहली मेडिसिन हम यहाँ पर पढ़ रहे हैं गोखरू। या ये जो मेडिसिन के हम क्या क्या चीज़ें क्लियर करेंगे, जैसे कि पहली मेडिसिन हमें पढ़नी है गोखरू, तो गोखरू का कॉमन नेम या सिनोनेम बोलो या बायोलॉजिकल सोर्स, फैमिली, तो ये टॉपिक पढ़ेंगे हम synonyms, biological source, family, chemical constituent and therapeutic efficacy या थेराप्यूटिक यूजेस, ये सारे पॉइंट क्लियर करेंगे। पहला गोखरू का हम सिनोनेम देखें तो गोखरू का सिनोनेम यहाँ पर पंक्चर वाइन एंड लैंड कैलप्रॉप्स होते हैं। उसके बाद में बायोलॉजिकल सोर्स की बात कर लें तो gokhru is the dried ripe fruit. ये कहाँ से प्राप्त होता है? ओवरऑल जो गोखरू का प्लांट है उसके अंदर ऐसा कौन सा बायोलॉजिकल सोर्स है, कौन सा कौन सा ऐसा पार्ट्स ऑफ प्लांट है जो एज ए थेराप्यूटिक एफिकेसी हम यूज़ में उसको लेके आते हैं, वह इसकी बायोलॉजिकल सोर्स होती है। तो गोखरू प्लांट के अंदर ओनली फ्रूट जो होता है वह इसकी बायोलॉजिकल सोर्स है। जो फ्रूट पार्ट्स ऑफ प्लांट है उसको हम एज ए मेडिसिनल यूज़ करते हैं। वो भी कैसा फ्रूट होना चाहिए, रिप फ्रूट होना चाहिए, पूरी तरीके से मैच्योर होना चाहिए, उसके बाद में ड्राइड होना चाहिए। ड्राइड रिप फ्रूट को हम यूज़ करते हैं एज ए मेडिसिनल कंपाउंड और एज ए बायोलॉजिकल सोर्स बोल सकते हैं। बॉटनिकल नेम जो रहता है गोखरू का वो यहाँ पर ट्रिबुलस टेरेस्ट्रिस बॉटनिकल नेम है। फैमिली की बात करें जाइगोफाइलेसिया इसकी फैमिली है। आगे अगर केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट की बात कर लें, गोखरू के अंदर कौन कौन से केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट प्रेजेंट होते हैं, तो वन बाई वन यहाँ पर हम क्लियर करेंगे। इसमें मेजर केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट होते हैं। इसमें ये केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट को तीन कैटेगरी में कहीं ना कहीं डिवाइड किया गया है। कुछ मेजर केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट होते हैं, कुछ सेपोजेनिन्स होती हैं और कुछ फ्लेवेनॉइड्स डेरिवेटिव्स होते हैं। सबसे पहले हम मेजर केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट की बात करें तो मेजर केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट जो है वो स्टेरॉइडल सेपोनिन्स होते हैं और उसके बाद टेरेस्ट्रोसिन्स होते हैं, जैसे कि टेरेस्ट्रोसिन्स A B C D and E. उसके बाद डैश गैलेक्टो टाइगोनिन्स होते हैं, एफ जीटोनिन्स होते हैं, डैश ग्लूको लेंटियोजोनिन्स होते हैं, जीटोनिन्स होते हैं। उसके बाद में अगर सेपोनिन्स की बात कर लें तो सेपोनिन्स लाइक डायोसजेनिन सेपोनिन्स होते हैं, क्लोरोजेनिन्स होते हैं, हेकोजेनिन्स होते हैं। ये सारे के सारे सेपोजेनिन्स कैटेगरी में आते हैं। और भी यहाँ पर अदर सेपोनिन्स दिए हुए हैं, अदर अदर स्टेरॉइडल सेपोनिन्स भी इसमें पाए जाते हैं। फ्लेवेनॉइड्स डेरिवेटिव्स की बात करें तो फ्लेवेनॉइड्स डेरिवेटिव्स जो होते हैं इस फ्रूट्स के अंदर, वो पहला फ्लेवेनॉइड्स डेरिवेटिव है। ट्रूबुलोसाइड्स होते हैं इसके अंदर, सम ग्लाइकोसाइड्स होते हैं, क्यूट सेट क्यूटसेटिन्स होते हैं इसके अंदर, और भी इसमें फाइटोस्टेरॉल्स भी प्रेजेंट होते हैं। फाइटे फाइटोस्टेरॉल्स सच एज, जैसे कौन कौन से फाइटोस्टेरॉल्स प्रेजेंट होते हैं इसमें सिनामिक अमाइड्स डेरिवेटिव्स होते हैं, टेरेस्टेमाइड्स होते हैं। ये सारे के सारे इसमें फ्लेवोनॉइड्स डेरिवेटिव्स लाइक फाइटोस्टेरॉइल्स भी प्रेजेंट होते हैं। उसके बाद में ये तो रहा यहाँ पर केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट के गोखरू के अंदर कौन कौन से केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट होते हैं या गोखरू का जो बायोलॉजिकल सोर्स है जो कि फ्रूट है उसके अंदर कौन कौन से केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट प्रेजेंट होते हैं। आगे अगर हम बात कर लें इसकी थेराप्यूटिक एफिकेसी की, तो इसकी जो थेराप्यूटिक एफिकेसी है मीन्स के इसके थेराप्यूटिकली यूज़ कहाँ पर है, ये किस यूज़ में लाई जाती है हमारे फार्मास्यूटिकल सेक्टर में, तो इसकी बात कर लें तो पहला यूज़ बता रहा है treatment of diarrhoea and dysentery. तो डायरिया लाइक लूज मोशंस में भी इसको हम यूज़ में लेके आ सकते हैं। अगर किसी को डायरिया हो रखा है या लूज मोशन हो, हो रखे हैं तो उसको ट्रीट करने के लिए हम यहाँ पर गोखरू का यूज़ कर सकते हैं। अगर डिसेंट्री भी हो रखी है उसको, dysentery dysentery means bloody diarrhoea, diarrhoea के साथ में अगर ब्लड भी एक्सक्रीट होने लग रहा है या ब्लड भी आ रहा है डायरिया के साथ में, तो भी हम यहाँ पर उसको ट्रीट करने के लिए गोखरू का यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट अगर इसके यूज़ की बात करें तो promote lactation, lactation means production of milk के लिए भी गोखरू का यूज़ किया जा सकता है। उसके बाद में use in the treatment of psoriasis and eczema, skin से रिलेटेड डिजीज, इचिंग, खुजली, इन सब के लिए भी हम इसको यूज़ कर सकते हैं। आगे अगर हम बात कर लें तो इसकी डायरेटिक प्रॉपर्टीज़ तो होती ही है, इसमें बता रहा है properties of diuretic because of high amount of nitrates. इसके अंदर हाई अमाउंट में नाइट्रेट्स पाए जाते हैं, इसकी वजह से इसकी डायरेटिक प्रॉपर्टीज़ होती है। और डायरेटिक कैटेगरी तो डायरेटिक कैटेगरी की तो ये मेडिसिन भी होती है, जैसे कि हमने स्टार्टिंग में ही बताया डायरेटिक्स क्या होते हैं, तो डायरेटिक्स एक्शंस तो ये शो करती ही है क्योंकि उसकी मेन मेन कैटेगरी इस ड्रग की डायरेटिक ही होती है, तो डायरेटिक एक्शंस तो शो करेगी। बट डायरेटिक एक्शंस यहाँ पर ये भी पता चल रहा है किस वजह से ये डायरेटिक एक्शंस शो करती है, क्योंकि इसके अंदर हाई अमाउंट होता है नाइट्रेट्स का, जो कि रेस्पॉन्सिबल होता है as a diuretics. Essentials oils भी प्रेजेंट होते हैं इसकी सीड में। उसके बाद में अगर हम आगे बात कर लें तो इसका जो फ्रूट होता है उसको हम किस तरीके से यहाँ पर यूज़ में लेके आ सकते हैं, ये भी आपको यहाँ क्लियर किया गया है पॉइंट्स वाइज। तो आगे इसका यूज़ देख लेते हैं। इसका जो यूज़, इसका जो फ्रूट का यूज़ बता रहा है, सबसे पहले जो इसका फ्रूट का यूज़ बता रहा है इसमें फिफ्थ पॉइंट में स्पर्मेटोरिया। स्पर्मेटोरिया क्या होता है? स्पर्मेटोरिया में लॉस ऑफ सेमेंस होने लगते हैं, सेमेन का लॉस होने लगता है, या ये बोल सकते हैं प्रॉपर फॉर्मेशन ऑफ सेमेन अगर नहीं हो रहा है तो उसके लिए हम यूज़ कर सकते हैं यहाँ पर गोखरू का। नेक्स्ट इसमें जो बता रहा है फ्रूट का यूज़ बता रहा है, fruit are use in dysuria. Dysuria जो होता है इसमें पेनफुल और डिफिकल्टी होने लगती है आपको यूरिनेशन में। जब आप यूरिनेशन करते हैं, यूरिन करते हैं, तो आपको काफ़ी ज़्यादा पेन फील होगा और डिफिकल्टी होगी यूरिन को प्रॉपर तरीके से फ्लो करने में, प्रॉपर तरीके से यूरिन फ्लो नहीं हो पाएगा। ये सारी चीज़ें देखने के लिए मिलेंगी आपको डायस्यूरिया में। अगर नेक्स्ट इसकी डिजीज़ की बात कर लें जो कि गोनोरिया है। गोनोरिया क्या होता है? गोनोरिया एक सेक्सुअल ट्रांसमिटेड बैक्टीरियल डिजीज़ होती है। तो सेक्सुअल ट्रांसमिटेड बैक्टीरियल डिजीज़ में भी हम गोखरू का यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट डिजीज़ जो है वो ग्लेट है। ग्लेट डिजीज़ में क्या हो, क्या होता है कि ये जो डिजीज़ होती है वो क्रोनिक यूरेथ्रा डिस्चार्ज होता है। इसमें जो यूरेथ्रा है, यूरेथ्रा से डिस्चार्ज कुछ ऐसे पर्टिकुलर मॉलिक्यूल्स या सिक्रेशन होने लगता है, डिस्चार्ज होने लगेगा यूरेथ्रा। उसके बाद में नेक्स्ट बात कर लें क्रॉनिक सिस्टाइटिस। क्रॉनिक सिस्टाइटिस मतलब यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शंस, हाँ, जो कि काफ़ी क्रॉनिक मतलब लंबे समय से, हाँ, लॉन्ग टर्म डिजीज को क्रॉनिक डिजीज बोलते हैं, शॉर्ट टर्म डिजीज को एक्यूट डिजीज बोलते हैं। तो यहाँ पर सिस्टाइटिस जो है वो यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन है, बट कौन सी है यहाँ पर? क्रॉनिक है, मतलब लंबे समय से चली आ रही यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शंस को हम यहाँ पर बोलते हैं। उसके बाद में नेक्स्ट अगर बात कर लें तो नेक्स्ट यहाँ पर बता रहा है calculus. Calculus affection means kidney stones. Kidney में अगर स्टोन्स की, स्टोन्स देखने के लिए मिलते हैं तो भी हम गोखरू का यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट उसमें बता रहा है incontinence of urine. Incontinence of urine की अगर बात कर लें तो इसमें लॉस ऑफ ब्लैडर कंट्रोल होने लगता है। हमारा जो खुद का ब्लैडर है उस पर हमारी बॉडी का कंट्रोल नहीं हो पाता है, जिसकी वजह से लॉस ऑफ यूरिन देखने के लिए मिलता है आफ्टर कफिंग, स्नीजिंग या लाफिंग। हाँ, आप अगर खांस रहे हो, छींक रहे हो या फिर अगर लाफिंग भी कर रहे हो तो उसमें लॉस ऑफ यूरिन देखने के लिए मिल सकता है आपको, क्योंकि हमारा बॉडी का कंट्रोल जो है वो ब्लैडर से मूव हो जाता है, उस पर प्रॉपर फोकस नहीं रह पाता है। ये भी एक तरीके की डिजीज़ है और इसको बोलते हैं इनकॉन्टिनेंस ऑफ यूरिन। इनकॉन्टिनेंस होने लगता है यूरिन का, तो इसमें भी हम गोखरू का यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट जो डिजीज़ है इम्पोटेंसी। इम्पोटेंसी मतलब नपुंसकता। नपुंसकता के लिए भी गोखरू का यूज़ किया जा सकता है। उसके बाद में नेक्स्ट अगर सिक्स्थ पॉइंट देख लें तो इसमें बता रहा है relief the inflammation of urinary passes. हाँ, यूरिनरी पासेस जो है, जो यूटीआई है या सॉरी यूरिनरी पासेस मतलब जो यूरेथ्रा है, अगर उसमें कहीं पर भी इन्फेक्शन या इन्फ्लामेशन देखने के लिए मिलता है तो भी हम गोखरू का यूज़ कर सकते हैं। अगर इस पूरी ड्रग में अगर कोई भी चीज़ें प्रॉब्लम है, नहीं आई है समझ में, तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके क्लियर कर सकते हैं। अगर फर्स्ट टाइम आपको समझ नहीं आई है तो वीडियो को रिपीट करके सेकंड टाइम देखेंगे तो क्लियर हो जाएंगी, फिर भी क्लियर नहीं होती है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके क्लियर कर सकते हैं। नेक्स्ट मेडिसिन हम पढ़ेंगे Punarnava. Punarnava भी एक तरीके की डायरेटिक कैटेगरी की ही मेडिसिन है। इसके बारे में अगर बात कर लें, Punarnava is use medicinal since ancient times. ये काफ़ी पुराने समय से यूज़ की जाने वाली मेडिसिन है Punarnava, और इसको जो आयुर्वेदिक, आयुर्वेदिक और होम्योपैथिक जो फिजिशियंस हैं वो इसको काफ़ी समय से एज ए अपनी प्रैक्टिस में इस Punarnava का यूज़ वो कर रहे हैं। इसके बाद बताया it offer a wide range of health benefits. हाँ, इसके एक ही प-, हेल्थ बेनिफिट नहीं है, इसके एक से ज़्यादा हेल्थ बेनिफिट्स हैं। इसके, इसके लिए आयुर्वेदिक और होम्योपैथिक सिस्टम्स में ये काफ़ी समय से यूज़ होती आ रही मेडिसिन है। इसके बाद it is the beneficial for liver and prevent its from infection. तो ये इसका मेन जो इफेक्ट होता है वो ये समझो कि लीवर के लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियली इफेक्ट शो करती है और लीवर को इन्फेक्शन होने से रोकने का भी काम करती है। तो इसके मेडिसिन के जो Punarnava मेडिसिन है इसके हम कॉमन नेम और सिनोनिम्स पढ़ेंगे, उसके बाद बायोलॉजिकल सोर्स, इसकी फैमिली, इसके केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट और इसके थेराप्यूटिक यूज़ पढ़ेंगे। तो यहाँ पर इसके सिनोनिम्स देख लें तो हॉगबीट, विस्कपारा, संथा, गहदपुर्ना, कौमी, सरनाथी एंड कथ, कथन, ये इसके क्या है, ये इसके कॉमन नेम है। आगे अगर हम बायोलॉजिकल सोर्स की बात कर लें तो Punarnava is the dried herb of whole plant. तो इसकी बायोलॉजिकल सोर्स जो है वो कौन सा, Punarnava का कौन सा पार्ट्स ऑफ प्लांट यूज किया जा रहा है, तो यहाँ पर बता रहा है ड्राइड हर्ब। हर्ब जैसे कि पहले बताया है aerial parts of the plant हम बोल सकते हैं। एरियल पार्ट्स ऑफ प्लांट मतलब अपर पार्ट्स ऑफ प्लांट, जिसमें कि स्टेम भी आएगा, लीफ भी आएगी, फ्लावर भी आएगा और फ्रूट भी आएगा। वो upper parts of the plant होता है और वो हमें यूज़ करना है Punarnava का, वो भी कैसा ड्राइड पार्ट यूज़ करना है। उसके बाद में होल प्लांट भी इसका यूज़ किया जा सकता है, पूरा ओवरऑल होल प्लांट भी यूज़ कर सकते हैं हम। इसका बॉटनिकल नेम जो रहता है वो रहता है इसका वॉरहेविया डिफ्यूजा। वॉरहेविया डिफ्यूजा इसका बॉटनिकल नेम है। फैमिली की बात कर लें तो नाइक्टेजेनेसिया इसकी फैमिली रहती है। केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट की अगर बात करें तो Punarnava consist of alkaloids पुनर्नेवीन, ये इसका पहला मेन केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट है। और ये जो मेडिसिन के केमिकल्स हैं ये सारे के सारे एल्केलॉइड्स कैटेगरी से बिलोंग करते हैं। मेन केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट पुनर्नवीन है, जिसका अमाउंट या परसेंटेज जो प्रेजेंट, प्रेजेंट परसेंटेज है वो point zero four to point one percent इसमें प्रेजेंट होता है। नेक्स्ट इसमें कुछ एजेंट्स ऐसे होते हैं जैसे कि उनका जो इफेक्ट होता है वो एंटी, एंटी फाइब्रिनोलाइटिक एजेंट की तरह काम करते हैं, मींस के स्टॉप करते हैं हमारी क्लॉटिंग। हाँ, अगर क्लॉटिंग फैक्टर कहीं बॉडी के अंदर है, या ये बोल सकते हैं अगर बॉडी में कहीं पर हेमरेज या ब्लीडिंग टाइप का दिख रहा है आपको, ब्लीडिंग अगर ज़्यादा हो रही है किसी भी पर्टिकुलर बॉडी के पार्ट में, तो उसको रोकने के लिए जो एजेंट यूज़ होते हैं वो एंटी फाइब्रिनोलाइटिक एजेंट्स होते हैं, जो कि क्लॉटिंग को स्टॉप करने का काम करते हैं, कोगुलेशन को रोकने का काम करेंगे। कोगुलेशन मीन्स थक्का नहीं जमने देंगे, उन एजेंट्स को एंटी फाइब्रिनोलाइटिक एजेंट कहा जाता है। नेक्स्ट इसमें जो केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट है वो है पुनर्नेवोसाइड्स। उसके बाद में आगे बात कर लें तो कुछ इसमें पोटेशियम नाइट्राइट्स भी होते हैं, सिक्स परसेंट ऑयली सब्सटेंस भी होते हैं और आर्सोलिक एसिड्स भी इसके अंदर प्रेजेंट होता है। आगे अगर हम बात कर लें मिक्सचर ऑफ एल्कलॉइड्स, इसमें अलग-अलग टाइप के जो एल्कलॉइड्स हैं उनका जो मिक्सचर है उसमें कौन-कौन से एल्कलॉइड्स प्रेजेंट होते हैं, जैसे कि पहले बता दिया है पुनर्नवीन इसके अंदर प्रेजेंट ही होता है, एक्सेंथीन डेरिवेटिव्स भी प्रेजेंट होते हैं इसके अंदर, अर्सोलिक एसिड्स भी प्रेजेंट होता है, साइटोस्टेरॉइड्स प्रेजेंट होते हैं, फैटी एसिड्स प्रेजेंट होते हैं, fatty acids like stearic acids होता है, एरिस्टिडिक एसिड्स होता है, इनऑर्गेनिक साल्ट होते हैं जैसे potassium nitrite, sulphates and chlorides. ये जो प्रेजेंट होते हैं सारे के सारे कंपाउंड्स, ये बता रहा है यहाँ पर also present in large amount, ये लार्ज अमाउंट में हमें देखने के लिए इसमें मिलते हैं। थेराप्यूटिक एफिकेसी या थेराप्यूटिक यूजेस की बात कर लें अगर Punarnava की, तो इसमें सबसे पहला इसका यूज़ बता रहा है इम्यूनो मॉड्यूलेटर इफेक्ट। इसका इफेक्ट कैसा बता रहा है? इम्यूनो मॉड्यूलेटर इफेक्ट, मतलब हमारा जो इम्यून सिस्टम है उसको मॉड्यूलेट और उसको एनहेंस करने के लिए हम यहाँ पर Punarnava का यूज़ कर सकते हैं। हमारे इम्यून सिस्टम को एनहेंस या मॉड्यूलेट करने के लिए रेस्पॉन्सिबल रहता है Punarnava. नेक्स्ट इसका जो यूज़ है वो एंटी डायबिटिक एक्टिविटी शो करता है। जैसे कि आप सब लोगों को पता होगा डायबिटीज़ किस तरीके से ये एंटी डायबिटिक एक्शन शो करता है, इसमें पढ़ लेते हैं। Aqueous solution of its leaf extract, तो इसकी जो लीफ होती है उसका एक्सट्रैक्ट निकालना है हमें, और ऑन ओरल एडमिनिस्टर्ड, और वो ओरली हमको ओरल रूट से बॉडी के अंदर स्टमक में पहुंचा देना है, जिससे क्या होगा वो डिक्रीज करने लगेगा ग्लूकोज के लेवल को। अब ग्लूकोज के लेवल को कैसे डिक्रीज करेगा, वो क्या करता है, वो इंसुलिन के लेवल को बढ़ाने का काम करेगा हमारे ब्लड प्लाज्मा में। जैसे कि आप सब लोगों को पता होगा इंसुलिन की कमी की वजह से डायबिटीज़ क्रिएट होती है। इंसुलिन जो होता है वो एक हार्मोन है जो कि पेनक्रियाज के बीटा सेल से रिलीज होता है, जो कि रेस्पॉन्सिबल होता है ब्रेकडाउन ऑफ ग्लूकोज। अगर उसकी कमी आ जाती है बॉडी के अंदर तो यहाँ पर ग्लूकोज का ब्रेकडाउन नहीं हो पाता है, उसकी वजह से उसका लेवल बढ़ जाता है और हम बोल सकते हैं high glucose level in blood, जो कि एक तरीके से डायबिटीज़ क्रिएट करता है। बट यहाँ पर एंटी डायबिटिक एक्टिविटी शो करके Punarnava उसी जो इंसुलिन का लेवल कम हो रखा था उसको बढ़ाने का काम कर रही है, और जब इंसुलिन का लेवल बढ़ जाएगा तो ऑटोमेटिक वो ब्रेक डाउन करने लगेगा ग्लूकोज को, जिससे उसका लेवल कम हो जाएगा। नेक्स्ट अगर यूज़ की बात कर लें antioxidant activity. Antioxidant activity ये Punarnava मेडिसिन शो करती है। बेसिकली एंटीऑक्सीडेंट होता क्या है, एंटीऑक्सीडेंट एक्टिविटी में प्रिवेंट और डिले करते हैं हम, हम some type of cell damage, जो हमारी बॉडी के अंदर सेल का डैमेज हो रहा है उसको रोकने का काम कर सकते हैं एज ए एंटीऑक्सीडेंट किसी भी मेडिसिन को प्रोवाइड करा के या उसको डिले करा सकते हैं।
तो अब यहाँ पर हम बात कर लेते हैं, इसको डिटेल डिटेल में थोड़ा पढ़ लेते हैं। Its leaf exhibit a strong antioxidant activity than root. अगर इसी Punarnava प्लांट की रूट और लीफ की कंपेयर करें तो एंटीऑक्सीडेंट इसके कौन से पार्ट्स ऑफ प्लांट में होती है, लीफ में ज़्यादा एंटीऑक्सीडेंट एक्टिविटी होती है। तो ऑक्सीडेशन की अगर बात कर लें तो ऑक्सीडेंट टाइप की मेडिसिन या ऑक्सीडेशन कॉज करने वाली मेडिसिन क्या कर सकती हैं, या ऑक्सीडेशन एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें जो टिश्यू होता है वो डैमेज होने लगता है। तो टिश्यू अगर डैमेज हो रहा है हमारे, हमारे बॉडी में से अगर टिश्यू डैमेज हो रहा है तो वो किस तरीके से यहाँ पर आगे का इसमें जान लेते हैं। Oxidation produce cytostatic effect, cytostatic effect oxidation produce करता है, जिसकी वजह से जो मेम्ब्रेन है वो डैमेज होने लगती है और उससे सेल की डेथ होने लगती है और उसी को कहीं ना कहीं नेक्रोसिस हम बोल देते हैं। नेक्रोसिस में जैसे नेक्रोसिस क्या होता है, डेथ ऑफ सेल। हाँ, सेल की डेथ होना मतलब नेक्रोसिस होना। तो नेक्रोसिस जो हो रही है वो ऑक्सीडेशन प्रोसेस कॉज हो रही है बॉडी के अंदर, जिससे मेम्ब्रेन डैमेज हो रही है और डैमेज होने के बाद में सेल की डेथ हो रही है। तो अगर नेक्रोसिस को हमें रोकना है, सेल डेथ को रोकना है, टिश्यू डेथ को रोकना है, तो हमें एंटीऑक्सीडेंट कैटेगरी की मेडिसिन प्रोवाइड करानी है जो कि प्रिवेंट करने का काम करती हैं सेल डैमेज और सेल डेथ को। आगे अगर हम बात कर लें इसमें, तो इसमें नेक्स्ट जो यूज़ बताया है थेराप्यूटिक एफिकेसी बताई है analgesic and antipyretic, sorry analgesic and anti inflammatory activity. तो ये जो मेडिसिन है Punarnava, इसका जो जूस होता है, यहाँ बता रहा है juice of its leaf, leaf का जो जूस होता है उसकी properties as a anti inflammatory और as a anti analgesic properties होती है। एंटी इंफ्लामेटरी और एंटी एनाल्जेसिक आपको पता होगा, सॉरी एनाल्जेसिक, एंटी एनाल्जेसिक नहीं एनाल्जेसिक। तो एनाल्जेसिक जितनी भी ऐसी मेडिसिन जो कि एनाल्जेसिक कैटेगरी में आती हैं वो पेन या बोल सकते हैं ओवरऑल बॉडी में अगर कहीं पर भी पेन प्रोड्यूस हो रखा है तो उसको ट्रीट और इसको प्रिवेंट करने का काम करती हैं एनाल्जेसिक कैटेगरी की मेडिसिन्स। और बॉडी में कहीं इन्फ्लामेशन क्रिएट हो रहा है तो उसको कम करने का काम एंटी इन्फ्लामेटरी मेडिसिन्स करती हैं। जैसे कि यहाँ पर Punarnava की ये दोनों ही प्रॉपर्टीज़ हैं, वो एनाल्जेसिक इफेक्ट भी शो करेगी और एंटी इन्फ्लामेटरी भी इफेक्ट शो करेगी। नेक्स्ट एंटीवायरल एक्टिविटी की अगर बात कर लें तो यहाँ पर बता रहा है Punarnava का जो एक्शन है वो एंटीवायरल एक्टिविटी भी होता है, वो वायरस को किल करने का काम भी करता है। यहाँ पर आगे डिटेल में पढ़ें, it's so antiviral activity against phytopathogenic viruses. तो ये किस तरीके के वायरस को किल करने का काम करता है या उनके अगेंस्ट वर्क करने का काम करता है, फाइटोपैथोजेनिक वायरसेस। हाँ, फाइटो मतलब प्लांट और पैथोजेंस, पैथोजेंस क्या होते हैं यहाँ पर मेंशन भी किया हुआ है, ऑर्गेनिज्म प्रोड्यूस डिजीज। ऐसे ऐसे ऑर्गेनिज्म को पैथोजेंस बोलते हैं हम जो कि एक डिजीज प्रोड्यूस करते हैं। और फाइटो मतलब प्लांट, तो प्लांट को होस्ट करने वाले या प्लांट पर रहने वाले ऐसे पैथोजेंस, ऐसे वायरसेस जो कि डिजीज कॉज कर रहे हैं उनको किल करने का काम Punarnava करता है, क्योंकि Punarnava का action as a antiviral activity होता है।
उसके बाद नेक्स्ट अगर बात कर लें हेपेटोप्रोटेक्टिव एक्टिविटी जो कॉज होती है, यहाँ पर बता रहा है alcoholic extract on oral administration. इसकी जो लीफ होती है या इसका ओवरऑल जो एरियल पार्ट्स ऑफ प्लांट होता है Punarnava का, अगर उसका एक्सट्रैक्ट एल्कोहल के साथ में निकालें तो उस एक्सट्रैक्ट को अगर हम यूज़ करें तो वो हमारे लीवर को प्रोटेक्ट करने का भी काम करती है। उसके बाद में एंटीबैक्टीरियल एक्टिविटी भी शो होती है। एंटीबैक्टीरियल एक्टिविटी मतलब anti microbial activity. Antibacterial activity वह एक्टिविटी होती है जो कि माइक्रोब्स को किल करने का काम करती है। तो simple micro organism like bacteria, virus, fungus को जो मेडिसिन किल करती हैं, मींस के एंटीबायोटिक एक्टिविटी शो करती हैं, एंटीबैक्टीरियल एक्टिविटी शो करती हैं। तो यहाँ पर Punarnava की जो थेराप्यूटिक एफिकेसी है वो एंटीबैक्टीरियल एक्टिविटी या एफिकेसी यहाँ पर वो रखती है। एंटी फाइब्रिनोलाइटिक एक्टिविटी हम पहले भी इसके केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट में डिस्कस कर चुके हैं। एंटी फाइब्रिनोलाइटिक मतलब स्टॉप क्लॉटिंग। हाँ, क्लॉटिंग जो हो रहा है, जो फाइब्रोजन्स हैं जो क्लॉटिंग फॉर्म कर रहे हैं, अगर क्लॉटिंग को हमें रोकने का काम करना है, बॉडी के अंदर अगर कहीं पर भी क्लॉटिंग फॉर्म हो रहा है उसको रोकने का काम करना है, तो हम एंटी फाइब्रिनोलाइटिक एक्टिविटी शो करा सकते हैं किसी मेडिसिन को देते हुए, और जो क्लॉटिंग क्रिएट हो रहा है उसमें रिलीफ लेके आ सकते हैं। तो अगर आपको कोई भी क्वेरी है इस वीडियो से रिलेटेड, कुछ चीज़ें समझ में नहीं आई हैं, तो पहला तो ये आपके लिए एडवाइस रहेगा कि आप इस वीडियो को दोबारा से एक बारी और रिपीट करेंगे तो चीज़ें आपको काफ़ी क्लियर हो जाएंगी। और अगर फिर भी कुछ क्वेरीज हैं तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके क्लियर कर सकते हैं, उसका रिप्लाई आपको जल्दी ही मिल जाएगा। इसी तरीके की वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को प्रेस करें, जिससे हम जो भी वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आप तक प्रॉपर पहुँच सके।